Subscribe कीजिए Deepu Technical चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो Hey Guys, मेरा नाम दीपक है और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Deepu technical में। सो गाइस, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेकार होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने instagram का नेम स्टाइलिश और प्रोफेशनल तरीके से कैसे शो, मतलब जो नेम है हमारा उसको स्टाइलिश फॉन्ट में और साथ में कुछ इमोजी वगैरह सेट करके एक अच्छा खासा डेकोरेट करके स्टाइलिश करना, मतलब अपने instagram के नेम को एक प्रोफेशनल लुक देना जिससे आपका अकाउंट और भी अच्छा शो हो। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको अपने फ़ोन में कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना। हमने गूगल क्रोम ओपन कर लिया। इसके बाद आपको सर्च बार में क्लिक करना है और वहाँ पर टाइप करना है instagram stylish name convert. इतना आपको टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपको सिंपल सा सर्च कर लेना है। तो चलिए हम फटाफट टाइप करते हैं और इसको सर्च कर लेते हैं। तो ये हमने टाइप किया कन्वर्ट और सर्च कर लिया। अब यहाँ पर आपके सामने कुछ सर्च रिजल्ट आ गए। हम फर्स्ट वाले पर क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे। फर्स्ट वाले पर क्लिक करना है आपको या सेकेंड वाले पर, जिस पर आप करना चाहें। इसके बाद आपके सामने शो हो रहा होगा टाइप और पेस्ट your text here. तो मतलब यहाँ पर अपना जो नेम है उसको यहाँ पर टाइप करना है जिसको आपको स्टाइलिश में करना है। तो चलिए हम अपना नेम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। ये दीपक मीना मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया, मेरा नेम दीपक। जैसे ही हमने यहाँ पर अपना नेम टाइप किया तो आप नीचे देख सकते हैं ऑटोमेटिक खुद ही आपका स्टाइलिश में कन्वर्ट हो गया। यहाँ पर अनलिमिटेड नेम आपके कन्वर्ट हुए हैं। आपको नीचे भी स्क्रॉल करके दिखा देता हूँ मैं, आप देख ही सकते हैं यहाँ पर जितना हम नीचे स्क्रॉल कर रहे हैं वैसे ही ये नेम स्टाइलिश और अच्छे अच्छे नेम यहाँ पर हमारे सामने शो हो रहे हैं। इसके बाद आपको अगर और भी नेम चाहिए तो आप थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करें और नीचे आपको शो होगा लोड फॉन्ट या फिर लोड मोर fonts. ये देखिए आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन शो रहा होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो और भी नीचे आपके नेम खुलते जाएंगे। जितनी बार आप क्लिक करेंगे और भी स्टाइलिश नेम खुलेंगे। तो चलिए हम फटाफट इनमें से कोई भी एक नेम अच्छा सा देख लेते हैं कौन सा हम नेम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम अपना नेम पसंद कर लेते हैं। यहाँ पर आपको भी जो नेम अच्छा लगे आप उस हिसाब से यहाँ से नेम कॉपी कर लेना। तो चलिए हम ये वाला नेम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ये वाला नहीं, फर्स्ट से सेकंड वाला करेंगे हम, क्योंकि वो वो उसमें सिंबल्स बहुत ज़्यादा हैं। तो चलिए हम उसको कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ से कॉपी किया और आप वापस आपको instagram के पेज पर चले जाना है जिसमें आपकी प्रोफाइल वगैरह है। और इसके बाद आपको एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करना है, मतलब नेम चेंज करने के लिए एडिट डिटेल्स पर ही तो जाना पड़ेगा। तो चलिए हमने एडिट प्रोफाइल पर क्लिक किया। उसके बाद नेम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। जैसे ही नेम पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा। अब यहाँ से आपको अपने नेम को हटा देना है और जो पहले कॉपी किया उसको यहाँ पर पेस्ट करना है। तो पेस्ट करने के लिए प्रेस करके रखें और पेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके पेस्ट कर दें। तो फ्रेंड्स, अब आपको एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने की, यहाँ पर लिखा हुआ है कि आप चौदह दिन से पहले एक ही बार नेम चेंज कर सकते हैं। मतलब आप एक बार नेम चेंज करेंगे, इसके बाद चौदह दिन के बाद ही आप अपना अकाउंट का नेम चेंज कर सकते हैं, इससे पहले नहीं।
तो आप एक ही बार में अच्छा नेम सेलेक्ट करें यहाँ से कि आपको बार बार सेलेक्ट करने की ज़रूरत ना पड़े, बार बार चेंज करने की प्रॉब्लम ना आए। तो चलिए हम फिर से दूसरा नेम सेलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि भैया हो सकता है कि हमें वो नेम पसंद ना आए बाद में और चेंज करने का मूड हो जाए, तो हम एक ही बार में क्लियर कर लेते हैं। तो चलिए हम ये वाले नेम को फिर से कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके वापस instagram के उसी पेज पर चले जाना है। तो ये हमने यहाँ से कॉपी किया है और कॉपी करने के बाद यहाँ से आपको यहाँ से वापस अपने उसी instagram के पेज पर जाना है। तो हम वापस पेज पर आ गए। इसके बाद इस नेम को यहाँ से हटा देना है और उस नेम को वापस यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद ऊपर आपको राइट साइड में मार्क दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको फिर से एक बार मार्क पर क्लिक करना है, जिससे आपकी प्रोफाइल सेव हो जाएगी। तो चलिए हमने क्लिक किया और ये हमारा नेम स्टाइलिश में कन्वर्ट हो चुका है। आप भी चाहें तो इसी तरीके से कर सकते हैं, बस आपको चौदह दिन का वेट करना पड़ेगा दूसरी बार चेंज करने के लिए। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने instagram का नेम चेंज कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना और आप चाहें तो मुझे instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। instagram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप instagram पर फॉलो जरूर करें। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप instagram पर डी एम करके पूछ सकते हो। हो सकता है आपके क्वेश्चन से हमें एक वीडियो का टॉपिक मिल जाए और हम नेक्स्ट वीडियो बना सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.